वेल्कम बैक तो माई चैनल तो कल हम लोगों ने सारा अम्रित सर घूम के फिर हम लोग रात को होटल में स्टेक किया हमने तो अभी सुबह हो गई है सुबह के बच्छे हैं साड़े च्छे तो हम लोग उट गए हैं तो अभी होगे फ्रेश सव्रेश उसके बाद हम लोग हरेंगे speaking Luego के लिए तो थोड़े टाहर को बिलते हैं तो थोगे रात को बिलते हैं अभी हम लोगों ने होटल से कलिये चैक आउट और अभी Уलोग निकल रहे हैं ऑभी जस्ट यहां से अभी गाड़ी शटी के ऐ pak तो अब भी निकल रहे हम दिली के लिए और यहां से दिली का रास्ते में गड़ा है जो फ्सक्श। जो देखते हैं, साड तीन सो क लिड्यू वैजये है, अब खाड़े, हम कल लाए थे, और कल हमने और कुछ खाली आई है, पड़ेवे तह गाड़ी में अभी काम आगे हमें सुपा, खाली पेड़ी, और ये देखो, सब्सक्राइज, यहां पर यहां पर सब्सक्राइज व्यू देखो, और आप बोलते हो बैलन्स भी करता गाड़ी और अब भी हमारी गाड़ी जो आ रही है, 120 की स्पीड में भागती हुई, और ये हमने ट्रक को भी छोड़ने वाले हैं पिछे, छोड़ दिया, और यहां से दिल्ली बिदा रहे है, 346 किलोमेटर और हम चल रहे हैं इस ताइम है, नेच 44 पे, सुपर दूंद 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 से लगे है, और यहां पे है गुरदवारा साहब, और अभी हम लोग आई हैं, ब्रेक्फस्ट करने, धापे पे, और हमने ओर्डर दे दिया, मिक्स परांथा, चाय तहीं, और अभी रेडी होने में टाइम लगेगा, तब तक हम बैटते हैं में वेट तरके हैं, और अभी हम ने गाड़ी रोकिया, जूस पीने के लिए, यास, अभी हम लोग आई है, यहां रेस्ट्राइंट, रेस्ट्राइंट में रणबे रस्ट्राइंट है, यहां भी जाएंगे हम लोग अंदर, बिटते हैं, और यहां पच्छो की पिकनिक भी हम भी आई हैं, यह में सभी कास आया हुआ है, यहां पुरा स्कूल आया हुआ है, यहां पे मिक्स 17 खड़ा हुआ है, और यहां पे एक और इतना है, यह प्रिंट जाना है, कहां गया है, अब हम लोग आ गए, बर्गर किंग, क्यूंकि हमें चलते चलते लग गई थी, बूख थो, हमें रास्ते में मिल गया बर्गर किंग, तो हम लोग आ गई यहां पे, और फिर हमने दिया, और आडर आने में टाइम था, तो हम बैठ के कर रहे थे, पेट, और हमने बर्गर लिया, और एक रैप लिया, और वो हो रहा है, पैक अभी, तब तक हम कर रहे हैं, यहां पे बैठ के बड़े, और यह आ गया है हमारा बर्गर और टैको, हम ने वहाँ पर नहीं खौया, क्यूंकि हम लोग लेट हो जाते, तो अभी हम गाड़ी में खाएंगे, और यहां से ले रहे हैं, हम एक्जीट, यह भी रहा है, यह बता लाने के बन देता है, पुरान हाँ, क्यूंकि इसमें यह हल्दी राम है, यह सारा एक्जी में आता है, पर अब भी हम लोग हैं अमबाला में, और अब भी हमें यहां से लगेंगे, तीन साड़े तीन गंटे, तब तक हम वहाँ पहुंचते पहुंचते पक जाएंगे, चलू, प्रगर किंग का टैको, यह हमें मिला पचास रुपे का यह था और बीस रुपे का इसमें डाला हुआ था और ने चीज की ठीकी, और यह बेसिकली है, क्या मैं आपको बताती हूँ, यह मठी होती है ना हमारे होँआवे, मठी होगी होगा, फोल्ड उसमें डाला हुए है, बंद को पी डाला है, प्यास डाला है, और नमक डाला होगा, और जो बीस रुपे की जो स्लाइस है हमारी वो डाली हूई है, पिच्चूसी, ए देखो, प्यास आठा के सत्र, सत्र बेदा इनु है, यह मठी है, यह यह ब्यू क्या अच्छ है है, हम अधी लोगों की फड़े और यह आगया हमारा चांदनी चोक टू चाइना, फिर भी हम लोग आ गए थे देली, फिर उसके बाद हमने किया डिनर और होटल में रूम लेके समान चोड़के, और हम लोग आगे मैट्रो स्टेशन, और फिर उसके बाद हम लोग चले गए इंडिया गेट, और हम आगे थ चलते चलते हमने खाई आइसका बरभी हम जा रहे हुरो आ ऐस एच और इंडिया घरा बर है को और हम ए थे है ऑदिया लगोके मारेक घाले नी डिली नाइट एक्स्प्लोर करने नहीं नहीं दिल्ली नाइट एक्सप्लोर करे हो, खिएपिया पे रिके अगल के तबस्य झार प्रसार भार की हाउस और यह क्या है बिल्डिंग और यह है इंडिया गेट और अभी हम में चलते चलते लगी बूख और हमने खाई बिलपुरी और अभी हम आ रहे हैं वापस अपने होटल के रो में और यहां से हम लेंगे आटो क्यूंकि आते टाइम हम थोड़ा पैदल चल के आए थे किलो मेटर और अभी हम ठग गया है तो हम जाएंगे आटो में और यहां से कर अभी आए चेक आउट और अभी को आए मैं यहां पे रिक्वेस्ट करने हो और हमने अपना और अधिलिया करने के रूथ हो और साथ में हम जाएंगे एक्टाय और यहां पे है शाही रबडी सट्रोईवी और यहां से फिर हम जाएंगे घूमने पहले हम करेंगे धेर सारी देख वहलो भूशनी मार्केट में है जो हमने ने ना तेखा हूँ है तो मिले हम से स्था समान बीसार, भी लाप बिताएंगे बदेखे पर लोगशाasan बढ़वाँंगे हम घूमने फिर आपको बताते जाहेगे और साथतहास में तो मिलते हाप को हम ब्रिखफस्ट आता है तो बता जींकि किया क्या ब्रिखफस्ट में लिया है तो मिल्फ है तो खोड़ी देन में अब ब्रिखफस्ट और है रेडी और अब हम लोग आ गए हैं मेट्रो स्टेशन और यहां पर हम लोग करवाएंगे पहले टिकेट सरोजनी मार्केट की और फिर हम लोग यहां से मेट्रो में जाएंगे सरोजनी मार्केट आपनगे अपर अब हम लोगों की आगे एक टिकेट और यहां पर एक बड़ा सही है जब टिकेट को यहां भेर सिकारो जाए फिर आगे दी जा सकता है अफिर चांगे और हमें ने अबने की गाता पर एक नंबर गेट पर वहा लोग हागी मैट्टो और मैट्रो में मिल गई थी सीट, नहीं को की जाना पड़ता था और महां सेटे हुए थेhou और हमारा स्टेशन आने का वेट करें फुरू भूरननों वहले से में इधा किर niño मार्केट और में आद़ स्टार बंदी बड़ा feuiche क्ता इस लगा यहां का मार्केट और यहां पर हमें इतनी इच्छे इच्छे और सस्ते में चीज़ें मिल गई और फिर हम चॉपिंग करके आगाए थे वापिस और यहां पर टिकेट कटवारे थे मैट्रो मेर मैं पैठी ही थी कि मैं थख गई थी मौलो फाइनली गाइज अभी हम लोग आ गई हैं होटल के मौन में थख कहार के हमने हमने शॉपिंग क्या बता हूं क्या किया की भी और नहीं भी की नॉर्मली ऐसे एक दो चीजी ली पर हमारा पूरा दिन वेच लिए जूट कितनी शॉपिंग की कम से कम 30 इस दार किया इस ने शॉपिंग किया अज यार नी इस एक चपल लिया एक लिय बस पर्स लिया बस वो थीन टॉप एक पैंट जैकेट लियें चार-पांच तो है ना उसके बाद वो ली है एरिंग्स वगरा नहीं महांगे थे फिर फोन के लिये लिए पर आइफोन का मुझे गवर पसंदी आया आप बोड़ रहें और अभी करेंगे थोड़ी रेस्ट फ्रेशन अप ओके चेंज करके फिर हम जाएंगे नहीं अभी मैं जाओंगा मैं थक गया हूं अभी नहीं डिनर करके फिर अम जाएंगे गूने नहीं मैं थक चुको हूं किया आप अप कांटिनु गर सकते हो आप जाओंगे लिकास को लेकर अविचे यह थख चुका हूं तक चुका हूं यार आप ने शॉपिंग ही तो क्या तक है कि यस अब हम लोग अभी हम लोग आ जा रहा है हम गाहूंगा देनर कने तो अभी चलते हैं फालोग प्रिक्टा आ जाना है चाहिसंट प्रिक्स इंच करेंगे वहाँ चलते हैं चलते हैं फालो में बोलाप और मुल्यारियनी जोर शे बोलो डिनर करने आया है बोलो तो अभी हम योग आएंगा डिनर कने और हमारी स्पेशलता खाली हो रहे हैं रेडियनी और मुल्यारियनी अभी हम लोग आये हैं जामा मजजी दोर हम आपको यहां का भी दिखाएंगे चलो आजाओ और यहां भी मार्केट भी पता है खुल के करो शॉपिंग दबा के चितने ही कर सकते हो हाएं बोड़ कि और हम दोगया है और ये है जामा मस्जिद और हम लोग हो गए थे लेट तो ये हो गए थी बंद तो हमें बाहर से ही देखनी पड़ी और बाहर से ही शूट करनी पड़ी और हम लोगों ने शॉपिंग कर ली यहां पर थोड़ी बहुत मार्केट अच्छी थी यहां पर ठीक रेट में चीज़े मिल रही थी तो हमने यहां से भी फिर शॉपिंग कर ली लाल किला 13 मैं 1648 को कम्प्लीट हुआ था इसको लगबग बनने के लिए 10 साल लगे थे और इसकी दिवारें लाल हैं और इसको इसलिए लाल किला कहा जाता है और यह बड़ा जादा बड़ा है और यहां पे मस्जिद बगएरा भी है और 15 अगस्त के दिन यहां पे पर धान मंत्री बाशन देते हैं अगर आपको ब्लॉग अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें तब तक लिए बबाई